अर्ली ओड पे आपका स्वागत है चैनल पे पहली बार आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल अकन प्रेस कर दे ताकि आपको जो भी मुरिटोडियम से रिलेटेड वीडियो अपडेट होगी आपको नोटिफिकेशन इमेडियेटली आ जाए ओके इस वीडियो में हम लोग देखेंगे है यदि आपके बास पंजाब नेशनल बैंक का बैंक अकाउंट है या लोन है या क्रेडिट कार्ड है तो उसका मुरिटोडियम का बेनिफिट आप कैसे ले सकते हैं कैसे मुरिटोडियम अपला कर सकते हैं कम्प्लीट प्रोसेस स्टेप बाइ स्टेप हम official website को अपने mobile या laptop पे जहां भी आप open करोगे open कर लेना है open करने के बाद आपको यहां पे ध्यान से पढ़ना है जैसे आप जैसे मालों यह pnb.india.in यह इनकी official website है ठीक है हर बैंक का moratorium के लिए application का प्रोसेस अलग अलग है और सबसे अपने बात मैं नहीं करूंगा किनका अच्छा है किनका खराब है सभी का एक ही लाइन में जान लो सभी का अलग अलग procedure है आपके सो इनको यह देख रहे हो इनकी website ही नहीं चल दी इतनी घटिया है देख रहे हो आप इनकी server ही नहीं काम कर रहा है इनका server ही डाउन हो गया कैसे यह लोग banking का service प्रोवाइड करता कैसा banking का सबसे बेटर best service है आपको HDFC का जिदि आपके पास है account ठीक है या loan है या card है या आपके पास SBI का है ठीक है तो SBI का थोड़ा ठीक है बांकि HDFC या ICI का जिदि अकाउंट है या loan या card चल रहा है तो उनके लिए आपको हम लोगों ने process बता दिया है देखते हैं इसकी website कुछ open हो भी पा रही है नहीं हो पा रही है यह error अच्छा फिर भी हम बता देते हैं आपको आप जैसे यह website open करोगे तो पंजाब National Bank की official website open हो जाएगी open होने के बाद नहीं जहां यह sorry आ रहा है न तो यहां पे आपको लिखा आएगा जो आपको home पे आपके bank branch में विजिट करना परेगा ज़री आपको moratorium चाहिए तीन मेहने का तो आपको bank branch विजिट करके वहाँ पे form फिल करके देना परेगा उनको उनके बाद आप moratorium के लिए eligible होगे और जब तक आप branch विजिट नहीं करोगे form फिल करके उसको दोगे नहीं तब तक आपको moratorium का benefit नहीं मिलने वाला है ठीक है तो यह हमने बता यह form का link वे video की description में हम डाल देंगे तो आप यहां से form को download करके आप branch में जाके उसको submit कर सकते हो यह form है ठीक है यह loan के लिए भी है business loan के लिए भी है सभी तरह का loan के लिए है तो आपको क्या करना है इसको download कर लेना है download करने के बाद यह देखो यह form है download करने के बाद आपको अपने branch में भेजिट करके इसको submit करना प्रहे है यहाँ लिकाव है letter of request from the party for availing relief under covid-19 regulatory package यहाँ पे आपको अपना नाम डालना है address डालना है जिस branch में आपका account है branch का नाम डालना है और उसके बाद आपको यहाँ पे loan की loan account नमर डालना है ओके फिर यहाँ भी जैदी आपका को sorry ODCC जो भी loan नमर होगा वो डाल देना वही नमर डाल देना यहाँ पी उनके बाद यहाँ पे आपको sign करना है place डालना है date डालना है और branch में submit कर देना है ठीक है यह भी एक तो ऐसे कर सकते हो जदि आपके इसको download form फिल करके लेके जा सकते हो यहाँ जदि आपको यह फिल नह जाना ही परेगा और उसके अलावा कोई solution है ही नहीं इन्होंने कोई solution नहीं दिया है online का तो आपको branch जाना ही परेगा और branch जाके ही आपको form फिल करके या उसको request देना परेगा तब जाके आप moratorium का benefit ले सकते हो लेकिन यह भी form आपको fill कर लोगे तो आपको आसानी होगी form फ moratorium का benefit ले सकते हो पंजाब national bank का सबसे बेकार प्रोसेस पंजाब national bank का ही है क्योंकि इस bank के बारे में तो आप लोग जानती ही हो क्या सीन है इस bank का तो बेसिकली यह है आप पंजाब national bank की official website भी open करोगे तो यहां पर दिखेगा और वहां भी लिखा रहेगा जो आपको branch जाके request डालना पड़ेगा तब जाके आप moratorium के लिए eligible होंगे और आपको benefit मिल सकता है उमीद करते हैं आपको यह video पसंद आएगा ठीक है और जानकारी वाली बाते हैं इसमें और कोई दर दर की बात नहीं है आपको सिर्फ हमने समझाने के लिए समझाने वाले तरीके से आपको बताया ओके वीडियो देखने के लिए धनवाद Thank you